Hello friends and welcome again. आज हम लोग फ़ोटो रेस्पिरेशन या सी टू Cycle की बात करेंगे। तो फ़ोटो रेस्पिरेशन क्या है कि लाइट के प्रेजेंस में प्लांट्स जब सी ओ टू बनाने लगते हैं तो इसे फ़ोटो रेस्पिरेशन कहा जाता है। इसमें सेल की तीन ऑर्गेनेलीज एक साथ इन्वॉल्व होती हैं, वो है क्लोरोप्लास्ट, परऑक्सीसोम एंड माइटोकॉन्ड्रिया। होता क्या है कि एटमॉस्फेयर में जब, अ, कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, अ, लेस देन वन परसेंट, तो प्लांट्स क्या करते हैं, ऑक्सीजन का यूटिलाइज करते हैं और सी ओ टू का फॉर्मेशन करने लगते हैं। स्पेशली, अ, रात के समय तो ये करते ही करते हैं प्लांट्स सी ओ टू का फॉर्मेशन, वह दिन में भी ऐसा करते हैं जब सी ओ टू की कंसंट्रेशन बहुत कम हो। जैसे जैसे सी ओ टू की कंसंट्रेशन एटमॉस्फेयर में बढ़ने लगती है, वैसे वैसे फ़ोटो रेस्पिरेशन की रेट थोड़ी कम होने लगती है। आइए पाथवे को देखते हैं। तो जब एटमॉस्फेयर में सी ओ टू कम है तो क्लोरोप्लास्ट में क्या होगा, ऑक्सीजन आर यू बी पी के साथ जुड़ जाएगा in the presence of rubisco and converted into phosphoglycolate और पी जी ए, ये दोनों एक एक मॉलिक्यूल बन जाएँगे। फिर फॉस्फोग्लाइकोलेट जो है, here the phosphoglycolate in the presence of enzyme phosphatase, ये ग्लाइकोलेट या, अ, चेंज हो जाता है या एसिड में चेंज हो जाता है। जो ग्लाइकोलेट है इसी को ग्लाइकोलिक एसिड भी कहा जा सकता है। अब यही ग्लाइकोलेट या ग्लाइकोलिक एसिड ट्रांसपोर्ट हो जाता है परऑक्सीसोम में, जहाँ पे ऑक्सीजन फिर से यूज़ होती है। परऑक्सीसोम में ग्लाइकोलेट ग्लाइऑक्साइलेट में या ग्लाइऑक्साइलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे एक परऑक्साइड भी बनता है, मतलब हाइड्रोजन परऑक्साइड भी होता है, अब वो यहाँ पे शो नहीं हुआ है, एच टू ओ टू, इसका भी फॉर्मेशन हो जाता है, इसीलिए इसका नाम परऑक्सीसोम है। फिर ग्लाइऑक्साइलेट ग्लाइसिन में कन्वर्ट हो जाता है। ये ग्लाइसिन क्या है? ग्लाइसिन एक अमीनो एसिड है और यहाँ पे ट्रांसएमिनेशन हो गया है। Then glycine transport हो जाती है कहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन यूटिलाइज होता है और इस ग्लाइसिन से एक मॉलिक्यूल बन जाता है सी ओ टू का, ये बाहर निकल जाती है, इसीलिए इसको फ़ोटो रेस्पिरेशन कहा जाता है। और एक मॉलिक्यूल इससे बनता है सेरीन, एक मॉलिक्यूल एन एच थ्री भी बनता है, यहाँ पे शो नहीं हुआ है। तो सी ओ टू तो बाहर निकल गया। अब एन एच थ्री फिर से ट्रांसपोर्ट हो जाता है, अ, क्लोरोप्लास्ट में, जहाँ पे ये फिर से किसी के साथ, अ, एमिनेशन करके कोई दूसरा प्रोडक्ट फॉर्मेशन करेगा। Then serine step wise manner में ट्रांसपोर्ट होता है, पहले परऑक्सीसोम में, फिर परऑक्सीसोम में इस ये कन्वर्ट हो जाता है ग्लिसरिक एसिड में या ग्लिसरेट में, फिर इसका ट्रांसपोर्ट हो जाता है क्लोरोप्लास्ट में, ग्लिसरेट फर्दर कन्वर्ट हो जाती है पीजीए में, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड में। तो ये हो गया सिंपल स्टेप में सी टू Cycle का बायोकेमिकल पाथवे।
एक बार फिर से देख लेते हैं। आरयूबीपी से दो मॉलिक्यूल बन गए, एक, एक मॉलिक्यूल बना फॉस्फोग्लाइकोलेट और एक बन गया पीजीए। फॉस्फोग्लाइकोलेट ग्लाइकोलेट में कन्वर्ट हो गया, ग्लाइकोलेट ट्रांसपोर्ट हो गया परऑक्सीसोम में। परऑक्सीसोम में ग्लाइकोलेट सबसे पहले ग्लाइको, ग्लायोजाइलेट में कन्वर्ट होता है, देन ग्लायोजाइलेट ग्लाइसिन में कन्वर्ट हो गया, ग्लाइसिन का ट्रांसपोर्ट हो गया माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में ग्लाइसिन से सी ओ टू बना, सेरीन बना और एन एच थ्री बना, सब एक एक मॉलिक्यूल बन गए। देन सेरीन वापस ट्रांसपोर्ट हो जाती है परऑक्सीसोम में। परऑक्सीसोम में सेरीन कन्वर्ट हो जाती है ग्लिसरिक एसिड में या ग्लिसरेट में। ग्लिसरेट फिर से ट्रांसपोर्ट हो जाता है, अ, क्लोरोप्लास्ट में और फाइनली ग्लिसरेट फिर से पीजीए में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हो गया complete biochemical pathway of photorespiration. Thank you.